Welcome दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं
बांग्लादेश और महाराष्ट्र का comparison. So let's start.
So let's start.
दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए कि भारत के पड़ोसी देश यानी बांग्लादेश और भारत के सबसे अमीर राज्य महाराष्ट्र में आने वाले सालों में सबसे पहले किसकी जीडीपी वन ट्रिलियन डॉलर्स की होगी, तो हमारे इंडियन लोग कहेंगे महाराष्ट्र की। वहीं बांग्लादेशियों की माने तो उनका देश Maharashtra से भी पहले वन ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी को टच कर लेगा।
One trillion dollar.
लेकिन दोस्तों सच क्या है, बांग्लादेश एंड महाराष्ट्र में रियलिटी में सबसे पहले कौन वन ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी को टच करेगा? आइए दोस्तों जानते हैं आज की इस वीडियो से, साथ ही जानेंगे इन दोनों ही
अच्छा, मेरे लिए सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि इंडिया की सिर्फ एक स्टेट और बांग्लादेश पूरा, उसका कंपैरिजन होने वाला है। इंडिया की सिर्फ एक स्टेट, जैसे हमारे पास सूबा होता है, तो इंडिया की हालत
ओ वाकई
वाकई यार ना।
देख कितनी तरक्की कर चुका है।
ऐसे ही।
एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स के बीच का डिटेल एंड अनबायस्ड कंपैरिजन। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह शानदार सफर। वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो पसंद आए तो एक छोटा सा लाइक और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना। आइए दोस्तों सबसे पहले एरिया को देखते हैं। तो बांग्लादेश कंट्री का area one lakh forty eight thousand four hundred sixty kilometre square है, जो वर्ल्ड का 94 नंबर का लार्जेस्ट कंट्री है। वह इंडियन स्टेट Maharashtra बांग्लादेश से एरिया वाइज टू टाइम्स लार्ज है। महाराष्ट्र का एरिया three lakh seven thousand seven hundred and thirteen kilometre square है,
एक एक स्टेट बांग्लादेश से टू टाइम बड़ा है।
तो सोचो पूरा मुल्क कितना बड़ा
<laughs>
जो इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट
होगा।
वो तो बहुत बड़ा है ना, बहुत ज्यादा,
स्टेट है। पॉपुलेशन, बांग्लादेश कंट्री की पॉपुलेशन 2022 में 16.7 करोड़ पीपल है, जो दुनिया के एट्थ मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री है। जबकि इंडियन स्टेट महाराष्ट्र की आबादी 2022 में 22.57 करोड़ है, जो इंडिया का तीसरा सबसे ज्यादा आबादी वाला राज्य है।
बारह करोड़।
बांग्लादेश 26 मार्च 1971 को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना। महाराष्ट्र को 1 मई 1960 को एस्टेब्लिश किया गया। नंबर ऑफ सब डिविजन्स की बात की जाए तो बांग्लादेश कंट्री को 8 एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स में बांटा गया है, जो कि फर्दर 64 डिस्ट्रिक्ट्स में क्लासिफाइड हैं। महाराष्ट्र के पास 6 डिविजन्स हैं, जो कि फर्दर 35 डिस्ट्रिक्ट्स में क्लासिफाइड हैं। Capital and largest city, Bangladesh country की कैपिटल एंड लार्जेस्ट सिटी है ढाका, जबकि दूसरे बड़े शहरों में चिटागोंग, खुलना, सिलेट, राजशाही एंड मैमनसिंह सिटी आती हैं।
वाकई यार
महाराष्ट्र की कैपिटल एंड लार्जेस्ट सिटी है मुंबई, जबकि दूसरे बड़े शहरों में पुणे, नागपुर, थाने, नासिक, नवी मुंबई एंड औरंगाबाद सिटी आती हैं। मेजर
अच्छा, मैं पहले समझता था कि नवी मुंबई ए, दूसरा ना मुंबई के बिल्कुल साथ होगा शहर, ये तो बिल्कुल अलग डेवलप किया गया। और मुझे ये भी नहीं पता था कि महाराष्ट्र में आता है मुंबई सिटी और पुणे भी, ये भी आज पता चल रहा है।
ऐसे
ये देखा, इंफॉर्मेशन मिलती है बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ों।
रिलीजन की बात की जाए तो बांग्लादेश का मेजर रिलीजन इस्लाम, जबकि महाराष्ट्र का मेजर रिलीजन हिंदुइज्म है। बांग्लादेश की ऑफिशियल लैंग्वेज बंगाली, जबकि महाराष्ट्र की ऑफिशियल लैंग्वेज मराठी है।
आइए दोस्तों अब कुछ अदर फैक्ट्स की बात करते हैं। तो महाराष्ट्र का H D I zero point seven five two high level का है।
literacy rate 88% है, तालीम बहुत ज़्यादा है।
बांग्लादेश का H D I zero point six one four medium level का है।
इंडिया की लिटरेसी रेट ज़्यादा है यहाँ पे, वाह।
महाराष्ट्र का लिटरेसी रेट 88 परसेंट का है, जबकि बांग्लादेश में 79 परसेंट लोग लिखना और पढ़ना जानते हैं। महाराष्ट्र का सेक्स रेशियो 923 फीमेल्स पर 1000 मेल्स है।
अच्छा,
बांग्लादेश का सेक्स रेशियो 1024 मेल्स पर 1000 फीमेल्स है। महाराष्ट्र का फेमस फूड पाव भाजी है।
मेल ज़्यादा है बांग्लादेश में।
ऐसे।
बांग्लादेश का फेमस फूड हिल्सा है। फेमस टूरिस्ट प्लेसेस को देखें तो बांग्लादेश में आपके लिए आसान मंजिल Dhaka city, Cox's Bazar beach, Sylhet and Gazipur city famous tourist sites हो सकती हैं।
वाह
वहीं महाराष्ट्र में आप gateway of India, Chhatrapati Shivaji Maharaj terminus, Ajanta caves, Elephanta caves, Mumbai city, Pune city and Lavasa को विजिट कर सकते हैं।
क्या बात
तो आइए दोस्तों अब इस वीडियो के बेहतरीन मुद्दे पर आते हैं, यानी महाराष्ट्र एंड बांग्लादेश की इकोनॉमी को देख लेते हैं। तो 2022 में बांग्लादेश कंट्री की नॉमिनल जीडीपी 421 बिलियन यूएस डॉलर्स की है और यह जीडीपी 6.4% जीडीपी ग्रोथ रेट के साथ इंक्रीज हो रही है।
हम्म, यही जी।
महाराष्ट्र की बात करें तो इंडिया के इस स्टेट की जीडीपी 460 बिलियन डॉलर्स की है 2022 में, जबकि महाराष्ट्र का जीडीपी ग्रोथ रेट 12.1% यानी बांग्लादेश के जीडीपी ग्रोथ रेट का दो गुना है।
ओ डबल।
जीडीपी पीपीपी की बात करें तो बांग्लादेश की जीडीपी पीपीपी 1.11 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स की है। महाराष्ट्र स्टेट की जीडीपी पीपीपी 1.5 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स की है। बांग्लादेश कंट्री का जीडीपी पर कैपिटा 2022 में 2591 यूएस डॉलर्स का है।
और महाराष्ट्र का
महाराष्ट्र स्टेट का जीडीपी पर कैपिटा 3660 यूएस डॉलर्स का है।
उससे बड़ा है।
दोस्तों आप स्टैटिक्स से क्लियर कर सकते हैं कि महाराष्ट्र एंड बांग्लादेश में कौन आगे है और कौन पीछे। दोस्तों यह तो थी आज तक की बात, लेकिन वन ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी की रेस में पहले कौन बाजी मारेगा आइए जानते हैं। दोस्तों फर्स्टली हम बात करते हैं बांग्लादेश की। तो साउथ एशिया की तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था है बांग्लादेश, जो आज से 30 से 40 सालों पहले तक दुनिया में केवल समुद्री तूफान से मरने वाले लोगों का एक गरीब देश हुआ करता था।
सही बात है,
लेकिन आज बांग्लादेश इतनी तरक्की कर लेगा ऐसा किसी ने शायद सोचा न हो।
ऐसे
वाकई दोस्तों बांग्लादेश के लोग काफी मेहनती होते हैं।
ये बात सही कह रहा। अब देखो ना, हम पाकिस्तान में ना यहाँ टका नाम से ताना मारा जाता था, तुम्हारी तो टके की औकात नहीं, दो टके की बात है, एक टका नहीं दूंगा, समझ आई।
बहुत ऐसा है ऐसा है।
ये बांग्लादेश की करेंसी है टका, तो अभी टका रुपए के मुकाबले में दो गुना ज़्यादा हो गया, हम
हम्म, हाँ। वाओ
वाह
इतना पीछे हो चुके हैं।
वाओ क्या बात है।
वाह क्या बात है यार।
मतलब कि टका जो है वो रुपए को पीछे छोड़ गया है इतना।
ऐसे
तो हमारी हालत देखो क्या है अभी पाकिस्तानियों की, शर्म आनी चाहिए हमें।
अब तो हम ये भी नहीं कह कह सकते कि तुम्हारी हैसियत
आप तो
बीते कुछ सालों में
टके की
टके जैसी।
बांग्लादेश की अर्थव्यवस्था में आए उछाल को
अब का रुपए की औकात नहीं है।
ऐसे।
देखकर यह सवाल मन में आता है कि आखिर कब बांग्लादेश 500 बिलियन डॉलर्स और फिर 1 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बनेगा।
ओ।
तो दोस्तों आपको बता दूं, दुनिया की 193 कंट्रीज में से बांग्लादेश 2010 में 59 नंबर पर आता था, जबकि 2022 में बांग्लादेश दुनिया का 41 नंबर का सबसे ज्यादा जीडीपी वाला देश बन चुका है।
बीस पॉइंट
वाओ।
और आपको बता दूं, बांग्लादेश की
बारह साल में।
वाह
इकोनॉमी 2030 तक 800 बिलियन डॉलर्स की हो सकती है, जो कि दुनिया में 28th रैंक पर स्टैंड करेगी। एज वेल एज 2035 तक बांग्लादेश की इकोनॉमी 1 ट्रिलियन डॉलर्स को भी क्रॉस कर लेगी। वर्तमान में बांग्लादेश दुनिया की सेवन्थ फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, जिसकी मेजर इंडस्ट्रीज में क्लोथ्स एंड हॉइजरी इंडस्ट्री शामिल है। महाराष्ट्र की बात करें तो भारत की वेस्टर्न कोस्ट में स्थित यह राज्य भारत की अर्थव्यवस्था की धड़कन माना जाता है। महाराष्ट्र की जीडीपी वर्तमान समय में 12.1% रेट से इंक्रीज हो रही है, जो कि बांग्लादेश की जीडीपी ग्रोथ रेट का दो गुना है। महाराष्ट्र इंडिया में 1 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी बनने की रेस में सबसे पहले स्थान पर है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंडिया से हैं और इंडिया के किसी स्टेट की जीडीपी का 1 ट्रिलियन डॉलर्स होने का सपना देखते हैं तो जल्दी महाराष्ट्र आपका यह सपना पूरा कराएगा। और आपको बता दूं, हमारा महाराष्ट्र बांग्लादेश से भी पहले 1 ट्रिलियन डॉलर्स की इकोनॉमी को क्रॉस कर लेगा। यह मैं नहीं, स्टैटिक्स एंड फैक्ट्स का कहना है।
अच्छा, ये तो मुंबई की वजह से भी है ना।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करते हैं।
हम्म।
मैं ना सबसे पहले ये बात करूंगा कि अभी तुम देखो कि ये कंपैरिजन था महाराष्ट्र का और बांग्लादेश का, और इस वक्त इकोनॉमी के लिहाज से बांग्लादेश पाकिस्तान से बहुत ऊपर है।
ऐसे ऐसे बिल्कुल।
पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत डिप कर रही है नीचे।
नीचे हो रही है।
तो ये देखना कि महाराष्ट्र उनकी एक रियासत बांग्लादेश से दो गुना ज़्यादा जीडीपी रखती है, तो पाकिस्तान से कितनी ज़्यादा होगी?
बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा यार।
वहाँ पर लोग बिजनेस करना पसंद करते हैं, डेवलप कर रहे हैं, उनके सिटी देखकर लगता है जैसे हम किसी तरक्की याफ्ता मुल्क को देख रहे हैं।
ऐसे।
तो ऐसा ही है, इंडिया बहुत आगे निकल चुका है हमसे,
यार
बहुत ज़्यादा
बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा निकल
तरक्की कर चुके।
और उसके अलावा ये देख के महाराष्ट्र का कंपैरिजन उसने बांग्लादेश के साथ इसलिए भी किया है कि एक जगह का महाराष्ट्र दो गुना ज़्यादा उससे बड़ा भी है, और ये भी नहीं पता था मुझे कि मुंबई उसमें आता है, और बांग्लादेश छोटा सा शहर हो के उसके साथ कंपैरिजन कर रहा है, छोटा सा शहर सॉरी बोल रहा हूँ मुल्क हो के,
ऐसे। ऐसे ऐसे। ऐसे।
हाँ।
और पाकिस्तान को पीछे छोड़ रहा है। तो उनकी रियासतें इतना आगे जा चुकी हैं तो हम पता नहीं कहाँ जी रहे हैं यार।
वाकई यार।
वाकई यार।
देख कर ही कुछ होता है यार कि इकट्ठे मुल्क बने थे और दोनों कहाँ चले गए।
दोनों का कहाँ
अभी बांग्लादेश हमारा हिस्सा था, अब ये हमसे अलग ना होता तो शायद हमारे जैसी हालत अब भी उनकी वहाँ होती जो इधर
इस हमारे जैसे हालत।
ऐसे ही बिल्कुल।
हुक्मरानों ने किया हुआ है।
ऐसे बिल्कुल।
सच में अफसोस होता है देखकर, और ये देखकर अच्छा लगा है कितना सब कुछ इंडिया में बन चुका है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक और शेयर करें। हमने बहुत कुछ सीखा है इस वीडियो में, बहुत कुछ पता चला है, इंफॉर्मेशन बहुत अच्छी मिलती है। तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.